Hi everyone, this is Swati, your English educator from Magnet Brains. और हम पढ़ रहे हैं subject verb agreement, राइट? तो I guess जितना भी अभी तक हमने पढ़ा है वो अच्छे से क्लियर हुआ है, नहीं हुआ है तो गाइस प्लीज मेक श्योर कि आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दो। Accordingly I you know teach you. मुझे पता होगा ना तो मैं आपको और अच्छे से समझा पाऊंगी, ठीक है। अब हम देखने वाले हैं हमारे ट्वेल्व रूल्स हम खत्म कर चुके हैं और थर्टींथ रूल क्या बोलता है? थर्टींथ रूल बोलता है plural form subjects with a plural meaning take a plural verb. अब जैसे वर्ड है तुम्हारे पास सिजर्स, सिजर्स क्या होते हैं? सिजर्स मतलब कैंची। अब सिजर्स जो है ना, कभी भी आप सिजर नहीं बोलते, सिजर्स सिजर्स ही होता है। क्यों? क्योंकि उसमें एक it's like a pair ना, एक अकेला पार्ट आप यूज कर सकते हो क्या? जैसे कैंची होती है तो कैंची कैसी होती है? ऐसी होती है ना, समथिंग लाइक this, ऐसी होती है। तो कैंची का अगर ये पार्ट चला जाए तो वो यूजफुल होगी? नहीं होगी। तो इसीलिए सिजर्स हमेशा दो पार्ट में होते हैं। और ऐसे बहुत सारे हमने नाउन्स के टाइम पे पढ़े थे, जैसे कि ट्राउजर्स, सो पैंट्स, ट्राउजर्स। आप ट्राउजर नहीं बोलते, ये हमेशा ट्राउजर्स ही होता है, पैंट्स ही होता है, स्पेक्टिकल्स ही होता है, है ना? क्यों? क्योंकि एक आंख का नहीं होता, दोनों आंख का ही होता है। ऑल्सो जैसे मीजल्स या मम्स जैसे डिसीजेस के नाम होते हैं, तो ये हमेशा प्लूरल ही होते हैं, क्योंकि अगर माता आती तो एक नहीं आती ना, बहुत सारी आती है। मतलब वो जो मीजल्स हो जाते हैं ना, जो चित्ते हो जाते हैं, तो अगर चिकन पॉक्स भी बोलते हैं जिसे, तो अगर वो आती है तो एक नहीं आती ना, उनको प्लूरल ही होते हैं। और ये प्लूरल नाम भी प्लूरल होता है, होने में उनका जो कैरेक्टर होता है वो भी प्लूरल होता है, और इसलिए वर्ब भी इसमें हम प्लूरल लेते हैं। जैसे कि the scissors are on the table. अब मैं एक ही कैंची की बात कर रही हूं, लेकिन मैं कहूंगी the scissors are on the table. पर अगर मैंने बोला अ पेयर ऑफ सिजर्स, अगर मैंने सिजर्स की जगह उसको मैं दोनों ही करेक्ट है, मैं एक ही कैंची की बात कर रही हूँ, चाहे मैं उसे सिजर्स कहूँ या मैं बोलूं पेयर ऑफ सिजर्स, एक ही कैंची की मैं बात कर रही हूँ, तब मैं क्या बोलूंगी? Scissors are on the table, a pair of scissors is on the table. Trousers are good, a pair of trousers is good. Spectacles are clean, a pair of spectacles is clean. समझ में आई ये बात? तो जब मैं सिंगुलरली उसको यूज करूंगी तब तो मैं उसमें प्लूरल वर्ब लगा दूंगी, लेकिन अगर मैंने पेयर ऑफ करके यूज किया तब मैं उसमें सिंगुलर वर्ब लगाऊंगी, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं guys, finally it is very important for us to do some exercise. इसके बाद अभी बहुत सारे रूल्स हैं हमारे पास, लेकिन हम पहले एक एक्सरसाइज करेंगे जिससे अभी तक हमने जो भी पढ़ा है वो हमको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है।
Choose the correct form of the verb that agrees with the subject. अब यहाँ पे है Annie and her brothers is और are at school. Annie and her brothers, यहाँ पे आपके पास दो नाउन्स हैं जो कि एंड से जुड़े हुए हैं, तो हम सिंगुलर नाउन लेंगे, सिंगुलर वर्ब लेंगे या प्लूरल वर्ब लेंगे? हम लेंगे प्लूरल वर्ब। क्या आ जाएगा? Are at school. Either my mother और my father, या तो मेरी मॉम या तो मेरे डैड मीटिंग के लिए आ रहे हैं। क्या आएगा? इज या आर. ईदर और के साथ हमेशा आता है सिंगुलर। दोनों देखो, दोनों ही सिंगुलर है ना, या तो मेरी मम्मा आ रही है या तो मेरे पापा आ रहे हैं, तो यहां आएगा is coming for the meeting. ठीक है। The dog और the cats, the dog और the cats. अब देखो यहाँ ये सिंगुलर है और ये प्लूरल है, तो तुम्हारे वर्ब ने क्या बोला कि जो पास होगा ना मैं उसके हिसाब से जाऊंगा। पास में कौन है? कैट्स है। इज आएगा या आर आएगा? Your correct are आएगा। Either my shoes और your coat. Again देखो ईदर और आया है, एक जगह तुम शूज प्लूरल की बात कर रहे हो और एक जगह तुम्हारा कोट सिंगुलर है, तो वर्ब किसके साथ जाएगा? लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप तो वो मेंटेन करता नहीं है, स्मॉल डिस्टेंस देखता है, तो यहां पे आ जाएगा तुम्हारा इज, क्योंकि कोट सिंगुलर है। So either my shoes और your coat is always on the floor. ठीक है। George and Tamara doesn't don't want to see that movie. Okay, movie yes. तो जॉर्ज एंड तमारा, अब जॉर्ज और तमारा वो मूवी नहीं देखना चाहता है या चाहते हैं, एंड से हमने दो लोगों को जोड़ा है, तो यहां पे डजंट आएगा या डोंट आएगा? डजंट होता है सिंगुलर के लिए, डोंट होता है प्लूरल के लिए। क्या आएगा? हम यूज करेंगे डोंट। ये रहे हमारे आंसर्स। ठीक है, अब ये तो मैंने बताया मैं कितनी अच्छी हूँ, अब मैं नहीं बताऊंगी। ठीक है, तो ये वाला पार्ट अब आप लोग करोगे, मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ। बेनिटो, बेनिटो मतलब एक बंदी का नाम है, एक ही लड़की का नाम है। डैश नो the answer, क्या आएगा? सिंगुलर के बारे में बात कर रहे हैं, डजंट या don't. One of my sisters, अच्छा इस वाले क्वेश्चन को अभी हम छोड़ देते हैं, इस क्वेश्चन को इसलिए छोड़ देते हैं क्योंकि अभी हम इस वाले रूल को पढ़ेंगे। ठीक है, छोड़ दो उसको। The man with all the birds, the man with all the birds, subject है मेरा मैन, फिर मैंने उसके आगे लगाया with all the birds, extra information, live या lives on my street, live या लिव्स, लिव मतलब प्लूरल, लिव्स मतलब सिंगुलर, क्या आएगा?
The movie including all the previews, the movie फिर कॉमा और मूवी के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मिल रही है, including all the previews, take या टेक्स, टेक हो गया प्लूरल, टेक्स हो गया singular, about two hours to watch. The players as well as the captain want और वांट्स टू विन, क्या आएगा? सो गाइस पहले तो let's see the sixth one, ठीक है। अब तुम लोगों के आंसर्स तुम लोग मुझे बताओगे कितने सही निकले। बेनिटो एक सिंगुलर लड़की के बारे में हम बात कर रहे हैं तो हम यूज करेंगे डजंट, क्योंकि डज मतलब सिंगुलर की बात हो रही है। अब है the man, man तो हमने बात किया, मैन के बाद हमने यूज किया है एक फ्रेज यूज कर दिया विथ ऑल the birds. अब हमें उससे मतलब ही नहीं है, हमें देखना ही नहीं है ना बाबा ना। यहां क्या हो जाएगा, the man lives on my street, easy, ये सिंगुलर ये सिंगुलर। सिमिलरली the movie जिसमें बहुत सारे प्रीव्यूज हैं, including the previews, the movie including the previews, हमें क्या करना, वो क्या प्रीव्यू को इंक्लूड uh, कर रहा है, ठीक है, उप सॉरी, तो मूवी सिंगुलर तो मेरा वर्ब जो है वो भी क्या आएगा, takes singular. Similarly the players as well as the captain, मुझे नहीं दिख रहा ये, I can not see this, तो the players plural, यहां आ जाएगा वांट प्लूरल। मुझे बात ही नहीं करनी जो क्या वो कॉमा के बाद लगा हुआ है, क्यों देखूं मैं उसे, नहीं देखना मुझे, क्या मजा आएगा मुझे देखने में, ठीक है। सो that's it. अब हम अपने आंसर्स देखेंगे। ये मैं सारी अमेजिंग ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग मिटा देती हूँ। These are our answers. Okay, questions अभी बाकी है मेरे दोस्त, आगे बढ़ते हैं। Answer, either answer dash acceptable, दोनों ही आंसर एक्सेप्टेबल हैं। ईदर, नीदर, ईच, इन सब के साथ हम क्या यूज किया करते थे? हम यूज करते थे सिंगुलर। रिमेंबर मैंने ये क्यों बताया? चलो मुझे इनके आंसर्स चाहिए। ईदर आंसर क्या आएगा, इज या are acceptable. Every one of those books, every one of those books जो हैं ये भी अभी हम नहीं देखेंगे क्योंकि ये वाला रूल अभी हमने किया नहीं है। Nobody dash the trouble I have seen, किसी को नहीं पता जो ट्रबल मैंने देखा है। नोबडी क्या आएगा नोबडी के साथ, नो या नोज, is या are the news on at five और सिक्स। तो अब हम एक काम करते हैं, इस वाले पार्ट को छोड़ देते हैं, ये वाले एक्सरसाइज हम नहीं देख रहे, क्यों? क्योंकि ये वाले जो है मुझे सारे अभी अभी हमें डिस्कस करने हैं, हम इसके लिए वापस आएंगे, ठीक है। अब हम आ जाते हैं यहाँ पे, Rule number thirteen, thirteen rule क्या कहता है? थर्टीन रूल वैसे हमने देख लिया था, ये थर्टीन का सेकंड पार्ट है। थर्टीन रूल क्या कहता है? Plural form subjects with a plural meaning take a plural verb, जो अभी हमने पढ़ा था सिजर्स वाला। अब ये हम थोड़ा और एक्सप्लेनेशन देखेंगे इसका कि सिजर्स के अलावा और कौन कौन सी चीजें जो प्लूरल मीनिंग लेते हैं। जैसे कि हम जब क्लोथ्स की बात करते हैं जिसमें आते हैं आपके ब्रीचेस। ब्रीचेस मतलब होते हैं शॉर्ट, ऑलमोस्ट लाइक केपरी जितने ट्राउजर्स जो होते हैं उन्हें आप ब्रीचेस कहते हो। फिर पैंट्स, ये हमेशा पैंट्स ही होते हैं, पैंट मेरी कहाँ है कभी मत बोलना। शर्ट्स, अब यहाँ पे जैसे है, अब मैं यहाँ पे सिंगल शर्ट होती है, ठीक है, लेकिन अब मैं शर्ट्स में बहुत सारी शर्ट्स के बारे में बात कर रही हूँ, सिर्फ तब ऐसा लगता है। अब सॉक्स, मेरे सॉक्स कहाँ हैं? कभी कभी मैंने सुना है कि एक नहीं मिलता तो बोलते हैं मेरा एक सॉक नहीं मिल रहा। नहीं भाई, उसको सिंगुलर मत करो, एक सॉक्स ही नहीं मिल रहा है, तो ये हमेशा प्लूरल में होते हैं, इसको हटा देते हैं हम। ट्राउजर्स, ट्राउजर्स हमेशा प्लूरल में ही होते हैं। Now when we talk about certain diseases like measles या मम्स, ये हमेशा प्लूरल में होते हैं, ठीक है। जब हम कुछ गेम्स होते हैं जिसकी बात करें, जैसे क्रिकेट है, क्रिकेट्स नहीं होता या फुटबॉल्स नहीं होता, लेकिन बिलियर्ड्स होता है, ड्रॉट्स होते हैं, ये गेम्स के नाम है, ओके। अब कुछ टूल्स होते हैं, मतलब कुछ औजार होते हैं, जैसे कि सिजर्स, कैंची, ये हमेशा प्लूरल में होती है। टोंग्स, टोंग्स मतलब जैसे वो रोटी पलटते हैं ना, तो वो जो चिमटा होता है उसको हम टोंग कहते हैं। और पिंसर्स, पिंसर्स मतलब जो चुभाने वाला होता है ना, एक पिंस करने वाला, आ, वो ऐसा होता है, उसको पिंस करते हैं, तो वो भी हमेशा जो पिंसर्स होते हैं वो हमेशा प्लूरल में होते हैं। And then we have bellows. अब कुछ एक्स्ट्रा चीजें जो हमेशा प्लूरल में होती हैं, जैसे कि आर्म्स। आप आर्म्स मतलब क्या होता है? आर्म्स मतलब होता है भीख। आप भिखारी को जो भीख देते हो तो कभी भी आप उसको मतलब भीख दे रहे हो, भीख मतलब आप भीख मांग रहा है, आपने उसे भीख दी है, तो वो हमेशा प्लूरल में ही होगा। भीख आप कभी सिंगुलर में नहीं दोगे। एशेस, राख, राख हमेशा प्लूरल ही होता है। एनल्स, thanks, thank you बोलते हैं हम, या हम जब सिंगुलरली बोलते हैं तो thanks बोलते हैं, thank नहीं बोलते, ठीक है। केव्स, रिचेस, रिचेस मतलब अमीरी। Then proceeds, remains, उसके जो रिमेन्स थे, रिमेन पार्ट नहीं बोलेंगे हम, रिमेन्स बोलते हैं। और सर्कमस्टेंसेस कैसे थे? सर्कमस्टेंस वैसा नहीं था, नहीं, सर्कमस्टेंसेस वैसे नहीं थे। सो, ये वो वर्ड्स हैं जो हमेशा प्लूरल वर्ब ही लेते हैं, ठीक है।
जैसे एग्जाम्पल देख लेते हैं, my trousers need to be stitched, trousers, लेकिन अगर मैंने पेयर बोला होता तो a pair of trouser needs to be stitched, ठीक है। Alms were given to the beggars, मतलब भिखारियों को भीख दी गई थी, ठीक है। Alms were given to the beggars. Mumps is a contagious disease, mumps is a contagious disease. यहाँ पे मैंने इसको इज लिखा है, क्यों इज लिखा है? क्योंकि मैं यहाँ पे एक डिसीज की बात कर रही हूँ तो वो अभी अपने आप में साउंड प्लूरल कर रहा है, जैसे यहाँ पे मैंने आपको बोला था, ठीक है। तो जब आप डिसीजेस की बात करते हो तो ये एक ही डिसीज है, तो यहाँ पे सिर्फ डिसीज के लिए आप सिंगुलर यूज करोगे, ठीक है। अब आता है आपका rule number fourteen, use a singular verb with distances, periods of time, sums of money etcetera when considered as a unit. जैसे मैंने बोला, जब भी मैं डिस्टेंस की बात करूंगी, डिस्टेंस मतलब किलोमीटर्स या माइल्स की बात कर रही हूँ, अगर मैं उसे एक यूनिट मान रही हूँ तो मुझे सिंगुलर लेना पड़ेगा। सिमिलरली अगर पीरियड्स ऑफ टाइम की बात कर रही हूँ या मनी की बात कर रही हूँ, जैसे कि एग्जाम्पल्स देखते हैं, क्लियरली समझ में आएगा। Three miles is too far to walk. यहाँ पे बोलते बाप रे तीन किलोमीटर तक कौन चलेगा, तीन किलोमीटर बहुत ज्यादा होता है। मैंने क्या बोला, तीन किलोमीटर को जब मैं एक यूनिट मांग रही हूँ तो मैंने बोला तीन किलोमीटर बहुत ज्यादा होता है, तीन किलोमीटर बहुत ज्यादा होते ही नहीं बोला मैंने। क्यों? क्योंकि मैं बोल रही हूँ तीन किलोमीटर तक कौन चलेगा, तीन किलोमीटर जाना है, तो यहाँ पे मैं थ्री किलोमीटर को एक यूनिट मान रही हूँ। Five years is the maximum sentence for that offence. वो जो आपने क्राइम किया है उसके लिए आपको जो मैक्सिमम पनिशमेंट मिल सकता है वो है पांच साल का। या मैं बोलूंगी बाप रे तुम जो हो जा रहे हो पांच साल, पांच साल एक बहुत लंबा समय होता है, पांच साल एक बहुत लंबा समय होता है। मैं बोलती हूँ पांच साल बहुत लंबा लंबे समय होते हैं, नहीं बोलती। पांच साल एक लंबे समय लंबा समय होता है, क्योंकि पांच साल को मैंने एक यूनिट मान लिया है। तो जब भी मैं ये डिस्टेंस है, ये टाइम पीरियड है, यहाँ पे मैंने क्या किया, इसको एक यूनिट मांगा तो मेरा वर्ब सिंगुलर आ गया, is use किया है मैंने। Twenty thousand rupees is a high price to pay. Twenty thousand rupees एक बहुत बड़ा अमाउंट है, एक बहुत बड़ा अमाउंट है, is a high price, ठीक है। लेकिन मान लो जमीन पे ना कुछ नोट बिखरे पड़े, सो तब क्या बोलोगे, टेन डॉलर्स। जब मैं डॉलर के बिल्स की बात कर रही हूँ या मैं नोट की बात कर रही हूँ, were scattered on the floor. सौ रुपए ना जमीन पे पड़े हुए थे, सौ रुपए जमीन पे पड़े हुए थे, मतलब जैसे दस दस पांच पांच रुपए के, बीस रुपए के, पचास रुपए के अगर ऐसे पड़े हुए हैं, तब मैं बोलूंगी सौ रुपए जमीन पे पड़े हुए थे, अलग अलग तरीके से नोट के इसमें पड़े हुए थे। लेकिन जब मैं उसी क्वांटिटी को एक पूरी क्वांटिटी मान रही हूँ, तब मैं ये भी कह सकती हूँ नीचे जमीन पे सौ रुपए रखे हुए, मतलब सौ सौ रुपए, you know hundred rupees was lying on the floor.
Hundred rupee was lying on the floor. लेकिन यहाँ मैं बहुत सारे नोट जो बिखरे पड़े हैं, इसीलिए मैंने क्या बोला, was scattered on the floor, क्योंकि मैं अलग अलग नोट की बात कर रही हूँ। समझ में आई ये बात? अगर एक यूनिट की बात कर रही हूँ तो सिंगुलर वर्ब लूंगी, लेकिन अगर मैं उन्हें अलग अलग तरीके से देख रही हूँ तब मैं उनको प्लूरल की तरह लूंगी। ओके, अब यहाँ पे नेक्स्ट रूल कहता है everyone and everybody will always take a singular verb, even each, each, everyone और एवरीबडी, ये हमेशा सिंगुलर ही होते हैं। लेकिन हम बोलते हैं एवरीबडी are coming, मैंने कुछ लोगों को सुना है ये बोलते हुए, everyone has finished his or her homework, everybody is here, each of the students is responsible for doing his or her work in the library. तो हमेशा याद रखो इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत इजी रूल है। क्या बोल रहा है? एवरीवन, एवरीबडी और ईच, इनके साथ हमेशा हमेशा सिंगुलर वर्ब ही लेना है। समझ में आई ये बात? एवरीवन, एवरीबडी और ईच के साथ आप हमेशा सिंगुलर वर्ब ही लोगे। Are we clear with this? चलो अब हम देखते हैं रूल नंबर सिक्सटीन क्या कहता है। रूल नंबर सिक्सटीन क्या कहता है? Nouns which are plural in form. Nouns जो सुनने में तो प्लूरल होते हैं, जिनके लास्ट में जैसे एस लग जाता है, लेकिन एक्चुअली में वो सिंगुलर होते हैं, बट सिंगुलर इन मीनिंग, उनके साथ सिंगुलर वर्ब लगता है। क्या बोला मैंने? ऐसे नाउन्स जो सुनने में तो प्लूरल लगते हैं लेकिन एक्चुअली में सिंगुलर होते हैं, जैसे मैथमेटिक्स, एस लगा हुआ है लास्ट में, लेकिन क्या मैथमेटिक्स एक प्लूरल वर्ड है? नहीं, वो एक सिंगुलर वर्ड है। जैसे फिजिक्स, ठीक है, सिविक्स, ये सारे जो सब्जेक्ट्स के नाम है ये सिंगुलर है, लेकिन ये साउंड कैसे करते हैं? प्लूरल। लेकिन तो हमें साउंड कैसे करते हैं उस पर नहीं जाना है, उसके मेन कैरेक्टर पे जाना है। उनका मेन मीनिंग क्या है सिंगुलर का, तो हम लगाएंगे singular subject, sorry singular verb. जैसे कि mathematics is an interesting subject, civics is an interesting subject, physics is a tough subject. ठीक है, तो मैंने हर चीज के साथ क्या लगाया? इज। जैसे न्यूज, अब जैसे वर्ड है न्यूज, ठीक है, न्यूज मतलब क्या होता है? समाचार, है ना। क्या सिंगुलर को अपन न्यू बोलते हैं? नहीं, एक हो या बहुत सारी हो, हम क्या बोलते हैं? न्यूज बोलते हैं। तो मैं बोलूंगी the news is on at six, मतलब न्यूज जो है वो छह बजे आएगी। न्यूज जो है वो ऑन होगी कितने बजे? छह बजे। अब जैसे वर्ड है वेजेस, ठीक है, वेजेस का मतलब होता है तनख्वाहें, आपकी सैलरी, आपकी तनख्वाहें। तो तनख्वाह नहीं होता, हमेशा तनख्वाहें ही होता है, वेजेस होता है, वेज कभी नहीं होता, वेजेस ही होता है। चाहे तुम्हारी सैलरी कितनी भी कम हो, वेजेस ही बोलना है। The wages of sin is death, ये एक बहुत ही भारी सा सेंटेंस है। इसका मतलब क्या होता है कि आपके बुरे कर्मों का जो आपको सैलरी मिलता है, अवार्ड मिलता है, पैसा मिलता है, वो होती है मृत्यु। ओ भाई काफी हेवी था। Okay, my hair is black. अब हेयर एक ऐसा वर्ड है जो कि एक्चुअल में प्लूरल है या सिंगुलर है, दोनों में वो सेम ही होता है। हम बोलेंगे is black. Mathematics is an interesting subject. अब मैंने बोला my hair is black, मतलब मैं हेयर को, मेरे जितने भी हैं उनको मैं एक यूनिट मान रही हूँ। लेकिन सपोज मैं किसी होटल में खाना खाने गई, मैं रेस्टोरेंट में गई खाना खाने के लिए, वहां पे मैंने ऑर्डर किया अ बोल ऑफ सूप और उस सूप में दे तीन बाल, तो मैं बोलूंगी, अब मैं यहाँ पे इज नहीं बोलूंगी, थ्री हेयर are बोलूंगी मैं। वहां पे हेयर्स तो होता ही नहीं है, three hair are in the bowl of soup. क्यों? क्योंकि मैं उसे काउंट कर सकती हूँ, एक बाल, दो बाल, तीन बाल, इसलिए मैं क्या बोलूंगी, three hair are in the bowl of soup. You take it out, take it away, ठीक है। तो थ्री हेयर, एस नहीं sorry, three hair were in the soup, three hair were in the soup, ठीक है। अब नेक्स्ट रूल हम देख लेते हैं। सेवनटीन्थ रूल क्या बोलता है, plural form subjects with singular और plural meaning take a singular और प्लूरल वर्ब। मतलब क्या हुआ, प्लूरल फॉर्म सब्जेक्ट्स, कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं जो प्लूरल होते हैं, चाहे वो उनका सिंगुलर मीनिंग हो या प्लूरल मीनिंग हो, जो हमेशा प्लूरल ही होते हैं वो या तो सिंगुलर वर्ब लेंगे या प्लूरल वर्ब लेंगे एज पर the sentence, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन the meaning. जैसे कि आपका वर्ड है पॉलिटिक्स, अब मैं पॉलिटिक्स में जाना चाहती हूँ, पॉलिटिक्स एक बहुत ही खतरनाक मतलब ऑक्यूपेशन है। पॉलिटिक्स एक, यहां मैंने पॉलिटिक्स को एज एन एंटिटी माना है, मैं पूरे पॉलिटिक्स को एक चीज मान रही हूं, तो मैंने बोला politics is an interesting subject और politics is an interesting subject. लेकिन ये सेकेंड एग्जाम्पल अब जो हम देख रहे हैं, ठीक है, the politics of the situation were complicated. अब मैंने पहले सेंटेंस में बोला था राजनीति एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। अब दूसरे में मैं बोल रही हूं ये जो पूरी सिचुएशन में जो तुमने राजनीति करी है, जो पूरे सिचुएशन में तुमने जो राजनीति करी है वो कॉम्प्लिकेटेड है। इस पूरे सिचुएशन में जो राजनीतियां की गई है, राजनीति की गई है, वो कॉम्प्लिकेटेड है। तब यहां पे मैं बोल रही हूं the politics of the situation, the politics of the situation, तब यहां पे आप एक प्लूरल वर्ब लोगे, क्योंकि यहां पे पॉलिटिक्स जो है वो एक प्लूरल सब्जेक्ट की तरह एक्ट कर रहा है। In this example politics refers to the many aspects of the situation. Politics of the situation, बहुत सारे जो एस्पेक्ट्स हैं सिचुएशन के, उन एस्पेक्ट्स को देखते हुए हमने प्लूरल वर्ब लिया है, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट यहाँ पे प्लूरल एक्ट कर रहा है, ठीक है।
अब हम आगे बढ़ते हैं rule number eighteen. Rule number eighteen कहता है कोई भी जो सेंटेंसेस जो कि there is या there are से चालू होते हैं, for example there is a boy, there is a boy, there are many flowers, इसमें क्या होता है, जो भी सब्जेक्ट जो भी सेंटेंसेस ऐसे चालू होते हैं ना, उसमें जो सब्जेक्ट होता है ना वो वर्ब को फॉलो करता है, उल्टा चलता है यहाँ पे। कैसे? There are many questions, तो सब्जेक्ट जो है तुम्हारा, सब्जेक्ट क्या है, मेनी क्वेश्चंस जो है ये वर्ब को फॉलो करता है। There are many questions, there is a question, तो यहाँ पे आप क्या करोगे, there is not the subject. अब देयर ये सब्जेक्ट नहीं है, तो जो वर्ब है ये किसके साथ अग्री करता है, ये जो वर्ब है ये अग्री करता है उसके बाद जो लिखा हुआ है। वर्ब किसके साथ अग्री करता है, जो उसके बाद में लिखा हुआ है। There are क्या लिखा है, मेनी क्वेश्चंस, बहुत सारे क्वेश्चंस है, तो उसने बोला आर हो जाएगा। क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन है तो उसने बोला इज हो जाएगा। तो जब भी हम there is या there are use करते हैं, बाद में सब्जेक्ट लिखा होता है, तो उस सब्जेक्ट को देख के वर्ब अपने आप को सेट करता है। ठीक है, अब मैंने बोला अगर there there ठीक है डैश अ काउ, कितनी काउस हैं, एक ही काउ है ना, तो यहाँ पे there is a cow आ जाएगा। अगर मान लो मैंने बोला होता there dash many people, many people, तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों की बात कर रही हूँ, तो यहाँ पे आ जाएगा there are. तो सब्जेक्ट को देख के फिर यहाँ पे वर्ब चलता है, थोड़ा उल्टा चलना पड़ता है यहाँ पे। ठीक है, ये भी बहुत सिंपल सा रूल था। अब नेक्स्ट क्या बोलता है, जब भी कोई सेंटेंस आपका नन से चालू होता है, नन हमेशा सिंगुलर वर्ब लेता है अगर if what it refers to is singular. अगर नन सिंगुलर की बात कर रहा है तो सिंगुलर लेगा, अगर वो प्लूरल की बात कर रहा है तो वो प्लूरल लेगा, मतलब सेंटेंस पे डिपेंड करता है। जैसे कि none of the book is reproducible without permission, कोई भी बुक जो है वो आपको वापस नहीं दी जा सकती परमिशन के बिना। किसकी बात कर रहे हो, मैं बुक की बात कर रही हूँ, बुक एक है तो मेरा वर्ब भी इज आ जाएगा। None of the peas, none of the peas मतलब मटर जो है are left on Seen's plate, एक भी मटर सीन की प्लेट में बचा नहीं है। अब मैं नन ऑफ the peas बोला मैंने, पीस मतलब प्लूरल होता है तो मैंने उसके साथ लगा दिया आर. मतलब नन से अगर कोई सेंटेंस चालू हो रहा है तो सब्जेक्ट को देखो, subject singular, singular verb, subject plural, plural verb. ठीक है, कोई डाउट है इसमें? आगे बढ़ेंगे हम। रूल नंबर ट्वेंटी क्या कहता है, जब भी हम फ्रैक्शंस की बात करते हैं तो आपका जो वर्ब है ना वो पूरे चीजों के साथ अग्री करता है।
वन मतलब पूरी चीजों के साथ, जैसे मैंने बोला one fourth of the pizzas, अगर मैंने बोला one fourth of the pizzas मतलब बहुत सारे जो पिज्जाज हैं उसमें से वन फोर्थ मुझे चाहिए, तो मैंने देखा बहुत सारे, ठीक है, उनसे मैं बोल दूंगी प्लूरल है। One fourth of the pizza, एक ही पिज्जा की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है, एक ही पिज्जा की बात हो रही है यहाँ पे, तब मैं उसमें सिंगुलर लगाऊंगी। अब मैं इसमें एग्जाम्पल बताती हूँ। One fourth of the books are gone. One fourth के बाद तुम वन फोर्थ मत देखो, वन थर्ड मत देखो, वो सब मत देखो, तुम देखो तुम्हारा जो वन फोर्थ किसका, वन फोर्थ बुक्स का। बुक्स सिंगुलर है या प्लूरल है? प्लूरल है, वर्ब क्या लगा दो तुम, plural. One fourth of the sand, sand singular है या प्लूरल है? सैंड एक मतलब सिंगुलर और प्लूरल दोनों में सेम रहता है, हम सैंड को सिंगुलर मान रहे हैं इसलिए हमने लगा दिया व्हाइट के आगे इज, ठीक है। अगर मान लो मैंने यहां पे लिखा होता one third, one third of the room dash mine, इस रूम का एक तिहाई भाग जो है वो मेरा है। मेरा सब्जेक्ट क्या है? रूम। सिंगुलर है या प्लूरल है? सिंगुलर है, तो मैं यहां लगा दूंगी is mine, ठीक है। अगर इसी की जगह one third of the rooms होता तो सब्जेक्ट क्या है? प्लूरल है, तो इसकी जगह मैंने क्या लगा दिया? आर. बस इतना ही करना है, ठीक है। जब भी कोई फ्रैक्शन की बात हो रही है तो तुम देखो तुम किस चीज के फ्रैक्शन की बात कर रहे हो, वो तुम्हारा मेन सब्जेक्ट है, और उस मेन सब्जेक्ट को देखो कि वो सिंगुलर है या प्लूरल है। सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब लगा दो, प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब लगा दो, ठीक है। अब हम देखते हैं next rule. The phrase more than one takes a singular verb. कभी भी कोई भी सेंटेंस चालू हो कि more than one box is sitting in the hallway, अरे हॉलवे में एक से ज्यादा डब्बे पड़े हुए हैं, एक से ज्यादा लोग खड़े हुए हैं, एक से ज्यादा प्रॉब्लम्स आ चुकी है, एक से ज्यादा डिसीजेस फैल रही है, तो यहाँ पे जब भी आप कोई भी सेंटेंस स्टार्ट करोगे मोर देन वन से, तो आप हमेशा वर्ब कैसा लोगे? सिंगुलर लोगे। More than one box is sitting on the hallway, क्यों? क्योंकि मोर देन वन मतलब आप सिंगुलर ही लिखोगे ना उसे, मोर देन वन बॉक्सेस तो बोलोगे नहीं, इसीलिए आपको सिंगुलर वर्ब लेना पड़ेगा। More than one car was involved in the race, उस रेस में एक कार से ज्यादा कार जो थी वो इन्वॉल्व थी, तो इसीलिए यहाँ पे हमने यूज किया है वॉज। क्या समझा हमने? कोई भी सेंटेंस अगर मोर देन वन ऐसे स्टार्ट हो रहा है तो आपका वर्ब हमेशा सिंगुलर ही होगा, ठीक है। आगे बढ़े, Okay, rule number twenty two, ये रूल नंबर ट्वेंटी टू बहुत सिंपल है, एकदम कॉमन सेंस वाली बात है। हैरी पॉटर पढ़ी है, हैरी पॉटर मूवी देखी है? हैरी पॉटर में फर्स्ट था Harry Potter and the Philosopher's Stone, नाम जो है उसमें लास्ट में एस लगा है नहीं, लेकिन Harry Potter and the Chamber of Secrets, तो क्या बोलोगे Harry Potter and the Chamber of Secrets are a good book? नहीं भाई, नाम से क्या होता है, अगर नाम को तो एक ही चीज है ना, तो नाम के आगे इज लग जाएगा। अगर नाम में एस है तो तुम ऐसा थोड़ी ना है कि आर हो जाएगा, वो बुक तो एक ही है, वो बुक तो एक ही है ना। तो जैसे यहाँ पे the Grapes of Wrath, the Grapes of Wrath, ये एक नाम है, ये एक नाम है, तो उसके आगे तुम सिंगुलर लगाओगे, takes a long time to read, ये एक नाम है बुक का the grapes of wrath, इसके आगे टेक्स लगेगा। Harry Potter and the Chamber of Secrets takes a long time to read because it's a thick book, ठीक है। Harry Potter and the Chamber of Secrets is a good book, is a good read, मतलब एक बहुत अच्छी पढ़ने के लिए बहुत अमेजिंग बुक है। तो जब भी आप कोई टाइटल की बात करो, किसी चीज के नाम की बात कर रहे हो, नाम में अगर लास्ट में एस आ रहा है ना तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, तब हम कोई दिक्कत नहीं है, नाम के लास्ट में एस आ रहा है, हमें सिंगुलर ही यूज करना पड़ेगा, ठीक है। अब आते हैं हम रूल नंबर ट्वेंटी थ्री के ए पार्ट पे। जब भी आप बोलोगे, और ये बहुत कंफ्यूजिंग वाला रहता है, वन ऑफ those, जब भी कोई सेंटेंस में आ जाएगा आपका वन ऑफ those, तब आपको one of those dash who, इसके साथ प्लूरल वर्ब ही लगेगा, ठीक है। जैसे कि Hannah is one of those people who like to read comic books. Hannah उन लोगों में से एक है जिन्हें कॉमिक बुक्स पढ़ना पसंद होता है। तो यहाँ पे Hannah is one of those people who like to read comic books. The above example implies that others besides Hannah like to read comic books. अब देखो यहाँ पे ना ये जो ट्वेंटी थ्री ए और ट्वेंटी थ्री बी दो हैं, एक हमें बता रहा है Hannah is one of those who like to read comic books, मतलब हैना उन लोगों में से एक है जिन्हें ये काम करना पसंद है। और दूसरे तरीके से जो हम बोलते हैं वो है हैना सिर्फ उन लोगों में से, मतलब you know हैना ही एक ऐसी औरत है या ऐसी लड़की है जिसको ये काम करना पसंद है। तो यहाँ तुम एक जगह एक पॉजिटिव सेंटेंस बोल रहे हो कि बहुत सारे लोगों में से वो एक है, और एक जगह बोल रहे हो सिर्फ वही एक है जिसको ये काम करना पसंद है। जब तुम बोलोगे वन ऑफ those जिसको वो काम करना पसंद है, मतलब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनमें से एक ये भी है, तब मैं इसमें प्लूरल वर्ब लूंगी। क्यों? क्योंकि मैं बहुत सारे लोगों की एक तरीके से एक साथ बात कर रही हूँ।
पर अगर मैंने कहा कि सिर्फ यही एक ऐसी है जिसको ये काम करना पसंद है, तब मैं एक ही इंसान की बात कर रही हूँ, इसलिए मुझे सिंगुलर वर्ब लेना पड़ेगा। अब हम यहाँ पे देखते हैं, Hannah is one of those people who like to read comic books. बहुत सारे लोगों में से, जैसे बहुत सारे लोगों को कॉमिक बुक्स पढ़ना पसंद है, उनमें से एक ये भी है, इसीलिए मैंने प्लूरल वर्ब लिया है। क्या लिया है मैंने? प्लूरल वर्ब लिया है। लेकिन अब इस वाले में देखो, Hannah is the only one of those people who likes to read comic books. मतलब जब मैंने बोला हैना ही सिर्फ एक ऐसी लड़की है जिसे कॉमिक बुक्स पढ़ना पसंद है, तब मैं यहाँ पे लाइक्स बोलूंगी, लाइक नहीं कहूंगी, मैं यहाँ सिंगुलर वर्ब लूंगी। जब किसी सिस्टम किसी भी सेंटेंस में ओनली वन ऑफ those आ जाता है, she is the only one of those जिसे डांस नहीं करना अच्छा लगता, she is only one of those, only one of those जिसे डांस करना नहीं अच्छा लगता, तब मैं बोलूंगी who doesn't like to dance. लेकिन if she is one of those who doesn't who do not like to dance, she is one of those मतलब बहुत सारे लोग हैं जिनको डांस करना नहीं अच्छा लगता, उनमें से एक ये भी है, तब मैं प्लूरल वर्ब लूंगी। तो समझो इस चीज को, जब मैं एक भीड़ का पार्ट हूं, जब मैं एक भीड़ का पार्ट हूं, बहुत सारे लोगों को कुछ काम अच्छा नहीं लगता, उनमें से एक मैं भी हूं, तब मैं प्लूरल लूंगी। जब मैं अकेली हूं तो मैं सिंगुलर लूंगी। ठीक है, सो, अब हम आगे बढ़ते हैं। रूल नंबर ट्वेंटी फोर क्या बोलता है? With the number of dash use a singular verb. मतलब the number of volunteers grows each year. जब भी आप बोलते हो the number of mangoes, the number of apples, the number of people, the number of elders, तो जब भी कोई सेंटेंस आपका the number of आता है उसमें, तब आप उसमें हमेशा सिंगुलर वर्ब लोगे। The number of people, a number of people, so यहाँ पे the number of volunteers plural है, लेकिन ये the number क्या है? सिंगुलर है। तो the number of volunteers grows each year, हर दिन जो वॉलंटियर्स हैं वो बढ़ रहे हैं या बढ़ते हैं। जैसे अभी कोरोना चल रहा है, बहुत सारे लोग हैं जो हेल्प करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, जिनके पास बहुत बड़े बड़े घर हैं, मान लो एक दो एक्स्ट्रा घर रखे हुए हैं, तो उन लोगों ने उन घरों को कोरोना के लिए you know beds arrange करने के लिए जगह दे दिए। बहुत सारे होटल्स हैं जिन्होंने एज ऑफ now उसको हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया, चेंज कर दिया है। तो बहुत सारे लोग हैं जो वॉलंटियर, वॉलंटियर मतलब आप अपनी तरफ से किसी चीज़ में पार्टिसिपेट करते हो, उसे वॉलंटियर करना कहते हैं। तो इस चीज़ में बहुत सारे वॉलंटियर्स जो हैं वो बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो जैसे सदगुरु हैं, तो सदगुरु आपको जो है योग कराते हैं, मेडिटेशन कराते हैं, आपको लाइफ के स्किल्स बताते हैं, सॉफ्ट स्किल्स बताते हैं। तो सदगुरु के बहुत सारे वॉलंटियर्स हैं जो अब बढ़ रहे हैं। तो the number of volunteers grows each year, the number of mangoes grows each year, मतलब हर साल इस पेड़ में नंबर ऑफ मैंगोज बढ़ते ही जा रहे हैं, the number of mangoes grows each year. ठीक है, अब इसमें वो बोल रहा है विथ अ नंबर से अगर चालू होगा। अभी तुमने यहाँ पे बोला जब the number से चालू हुआ कि किसी चीज का the number, तो तुम्हें सिंगुलर लेना है, लेकिन अगर तुम अ नंबर से चालू करोगे तो तुम्हें प्लूरल लेना है। A number of people grow tomatoes each summer. बहुत सारे लोग हैं जो टोमेटोज ना हर समर्स में टोमेटोज उगाते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हर समर में टोमेटोज उगाते हैं। यहाँ मुझे यूज करना पड़ेगा एक प्लूरल वर्ब, अ नंबर के साथ प्लूरल, the number के साथ सिंगुलर। इतना याद रखो। अगर कहीं भी the number of चालू हुआ है तो आप सिंगुलर यूज करोगे, अ नंबर ऑफ चालू हुआ है तो आप प्लूरल यूज करोगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, with every dash use a singular verb, मतलब every man, woman and child participates in the life boat drill. मतलब जब भी आप कहीं शिप में जा रहे हो, ठीक है, तो आपको उसके पहले एक लाइफ बोट ड्रिल होती है। बेसिकली वो आपको बताते हैं कि इन केस कोई भी इश्यू होता है तो आपको जो है कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करना। जैसे आप कभी एयरप्लेन में ट्रैवल करते हो तो वो आपको सब लोगों को एक साथ बताते हैं कि कैसे आपको अपनी सीट बेल्ट को टाई अप करना है एंड ऑल। तो ऐसा नहीं है कि आप नहीं करोगे, आपको भी करना पड़ता है। तो यहाँ पे क्या है, हर औरत, आदमी और बच्चा ये काम करेगा। यहाँ पे हमने क्या बोला है, हर एक की बात करिए, सिंगुलर की बात करिए, सिंगुलर वर्ब लेंगे। भले एवरी का every man, woman and child को मिला के हजारों लोग हो जाएंगे, लेकिन मैं बोलूंगी every man, woman and child has to follow the rules, every man, woman and child has to wear the mask, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमेशा सिंगुलर वर्ब ही लेगा, ओके? जब भी कोई सेंटेंस में एवरी आ जाता है, every one of you has to follow the instructions, every staff member has to come to office, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा रूल नंबर छब्बीस। वो क्या कहता है, the word were replaces was in sentences that express a wish और are contrary to fact. ये ना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आप बोलते हैं ना, काश मैं एक जिन होती, या काश मैं एक परी होती, या काश मेरी अभी छुट्टियां चल रही होती। तो जब भी आप ये काश और से विश चालू करते हो ना, I wish के बाद आई के साथ तो वॉज लगता है, लेकिन अगर आप कोई विश कर रहे हो तो आप उसको वॉज नहीं लेते, आप वर लिखते हो। If Joe were here, काश अगर जो यहाँ होता, you know, तब तुम्हें समझ में आता, you would be sorry. अगर जो यहाँ होता ना तो you would be sorry. If Joe were here, क्योंकि तुम विश कर रहे हो। I wish it were Friday, Monday morning है और तुम्हें ऑफिस जाने का बिल्कुल मन नहीं है, स्कूल जाने का मन नहीं है, और तुम बोलते हो काश आज फ्राइडे होता तो कल और परसों फिर से छुट्टी आ जाती। I wish it were Friday.
She requested that he raise his hand. ठीक है, अब यहाँ पे जो है ये वाला सेंटेंस हम हटा देते हैं, ये सेंटेंस यहाँ पे नहीं जाएगा। सो, अगर हम वॉज को वर से रिप्लेस कर देते हैं जब हम कोई विश की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ देखो जितने भी नाउन्स यहाँ पे हम यहाँ देख रहे हैं, the following nouns though singular in form always take a plural verb. ये सारे कैटल, कैटल मतलब बहुत सारे आप काऊ और बफेलोज की बात कर रहे हो, folk, gentry, majority, mankind, nobility, peasant, police, poultry, public, people, aware, ये सारे के सारे पीपल, पीपल मतलब क्या है, it's a plural noun ना, प्लूरल ऑफ पर्सन, बहुत सारे लोगों को हम पीपल कहते हैं। पब्लिक मतलब पब्लिक क्या एक होता है, कोई एक पब्लिक तो होता नहीं है, बहुत सारे लोगों की बात कर रहे हैं। पोल्ट्री, पोल्ट्री में क्या एक कोई हैन होती है, एक मुर्गी होती है? नहीं, बहुत सारे होते हैं। पुलिस, पुलिस मतलब क्या एक ही इंसान की बात हो रही है? नहीं, हम तो पूरी फोर्स की बात कर रहे हैं। तो इनके साथ हमेशा आपको प्लूरल वर्ब ही लेना पड़ेगा, जैसे कि the cattle are grazing in our field. Village folk मतलब विलेज के जो लोग हैं, वेक अप, वेक्स अप नहीं बोलेंगे, वेक अप बोलेंगे, प्लूरल वर्ब लेंगे। The police have arrested the murderer, police has नहीं बोलेंगे। The people want justice बोलेंगे, पीपल वांट्स जस्टिस नहीं कहेंगे। जब हम पीपल की बात करते हैं इसका मतलब होता है पूरे एक नेशन की बात करते हैं, it's plural of, it's plural is peoples, ठीक है। तो Indian are religious minded people, जब हम पीपल की बात कर रहे हैं हम पूरे नेशन की बात कर रहे हैं। Europe has many different peoples, ठीक है, cool. So we are done here. अब guys now we are going to start with our final quiz. Subject verb agreement के हमने सारे रूल्स कर लिए हैं। अच्छा, ये जो आपने देखा मैम छब्बीस रूल्स, मेरी बुक में तो सिर्फ छह थे, मेरी बुक में तो सिर्फ बारह थे, मैंने तो सिर्फ पंद्रह पढ़े हुए हैं, यहाँ पे छब्बीस रूल्स कहाँ से लेके आए हो? जहां पे भी आपको इसके अलावा कोई रूल नहीं मिलेगा। So everywhere wherever you I thought कि you know इसमें डाउट होता है बच्चों को या ये क्वेश्चंस गलत करके आते हैं, तो I have put down everything here. So अब आपको डाउट्स नहीं होंगे, बस the only thing is practice, ठीक है। अब हम इसमें क्वेश्चंस देखने वाले हैं और हम समझने वाले हैं आंसर्स कौन से करेक्ट हैं। For each of the following choose the sentence in which the subject and verb agree, मतलब subject verb का agreement सही है। और ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन आ जाएगा every one of the shirts has a green collar, every one of the shirts, oops, Excuse me. So every one of the shirts have a green collar. अब हमें ना क्वेश्चन जैसे आ गया, मान लो ये क्वेश्चन तुम्हें दे दिया, बोलेगा इसमें कुछ गलत है, बताओ क्या गलत है, तो तुम्हें बताना पड़ेगा जब भी कोई सेंटेंस एवरी से स्टार्ट होता है तो तुम्हें सिंगुलर वर्ब लेना होता है। यहाँ पे हैव गलत है तो करेक्ट आंसर तुम्हारा ए है। क्यों? क्योंकि एवरी से जो वर्ड स्टार्ट होता है तुम्हें उसमें सिंगुलर वर्ब लेना पड़ता है, ना कि प्लूरल। अब नेक्स्ट देखते हैं। This singer along with a few others play the harmonica on stage. देखो वापस along with a few others, ये क्या है? ये एडेड इंफॉर्मेशन है। हमारे पास एक ही सिंगर है, एक ही सिंगर है, तो ये प्ले होगा या प्लेज होगा? ये तो है ही नहीं, इसको तो देखो ही मत, ठीक है। अलोंग विद से स्टार्ट हुआ, इसे देखो ही मत। तो सिंगर सिंगुलर है तो प्ले होगा या प्लेज होगा? प्लेज होगा, तो सेकंड वाला करेक्ट है, फर्स्ट वाला गलत है। Sandals and towels are essential gear for a trip to the beach. अब सैंडल्स एंड टावल्स ये कंपाउंड हो गया, सैंडल्स एंड टावल्स। आप दो चीजों की बात करो जिन्हें ज्वाइन किया है आपने एंड से, तो प्लूरल वर्ब लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे गियर सॉरी is are आएगा या इज आएगा? यहाँ पे आर आएगा। क्यों? क्योंकि ये प्लूरल हो गया है, एंड से ज्वाइन किया है, इसीलिए आपका answer number A is correct. The president और the vice president are speaking today. The president और the vice president is speaking today. अब या तो प्रेसिडेंट बात कर रहे हैं या तो वाइस प्रेसिडेंट बात कर रहे हैं, कोई तो एक ही बात कर रहा है, तो मुझे सिंगुलर वर्ब लेना पड़ेगा, मैं प्लूरल तो ले ही नहीं सकती, ठीक है। So answer is B. Either Cassie और Mary pays the employees this afternoon. मतलब या तो कैसी या तो मैरी, दोनों में से कोई एक जो है एम्प्लॉइज को उनका पैसा देगा आज। तो जब ईदर और और आता है तो और दोनों सिंगुलर हैं तो हमें क्या यूज करना पड़ेगा? हमें भी सिंगुलर यूज करना पड़ेगा, पे नहीं आएगा, पेज आएगा, ठीक है, सिंगुलर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Either the sculpture or the paintings are in the museum today. Either the sculptures or the paintings, either और आ रहा है। सब्जेक्ट, एक सब्जेक्ट है स्कल्पचर, एक सब्जेक्ट है पेंटिंग्स, ठीक है। तो वर्ब के पास में कौन सा सब्जेक्ट है? पेंटिंग्स। पेंटिंग सिंगुलर है या प्लूरल है? प्लूरल है, तो क्या आएगा? आर। तो ये फर्स्ट वाला करेक्ट है, सेकंड वाला रॉन्ग है।
The coat और the hats are in the closet. तो या तो कोट या तो हैट्स, ठीक है, और आ गया है। तुम देखो पास में कौन सा है, एक सब्जेक्ट है कोट और एक सब्जेक्ट है हैट्स। ये है तुम्हारा वर्ब, ये है तुम्हारा वर्ब। वर्ब के पास में लिखा है हैट्स। हैट सिंगुलर है या प्लूरल है? प्लूरल है, तो क्या आना चाहिए? प्लूरल वर्ब आना चाहिए, ठीक है। कौन सा फंडा है इसमें? Long distance relationship and small distance relationship, right? Next one, neither she nor I is getting the lunch special. अब यहाँ दो सब्जेक्ट्स हैं, एक शी है और एक आई है। किसके हिसाब से चलोगे? वर्ब्स ये हैं आपके, ये हैं आपके वर्ब, और वर्ब आएगा आपके इस सब्जेक्ट के हिसाब से, तो आई के साथ कौन सा आएगा? एम आएगा, right. Each of the dancers twirls brilliantly. अब ईच के साथ हमेशा सिंगुलर आता है, तो ईच के साथ हमेशा ट्वर्ल्स आएगा, मतलब सिंगुलर आएगा, ट्वर्ल्स आएगा, प्लूरल नहीं आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है mustard greens are my favourite vegetable. Mustard greens मतलब क्या होता है? सरसों की भाजी, सरसों की भाजी, ठीक है। तो ये एक ही नाम है, भले उसमें एस लिखा है लेकिन वो एक ही नाम है। Mustard greens is my favourite vegetable. अब वो नाम है, मैं बार बार बता रही हूँ कि ये जो एस है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो सिर्फ एक नाम है, तो उसके साथ आएगा is. Okay. Everybody at the party was enjoying the food. Everybody at the party were enjoying the food. अभी हमने डिस्कस किया था कि एवरीबडी के साथ हमेशा सिंगुलर आता है, ईच, एवरीबडी, एवरीवन, इनके साथ हमेशा हमेशा सिर्फ सिंगुलर ही आता है। सिंगुलर है वॉज, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है more than half of the basketball court is used for volleyball practice. More than half, more than हमने पढ़ा था जब भी कोई सेंटेंस स्टार्ट होता है मोर देन this, तब हम इसमें क्या यूज करते हैं? Half of the basketball court. अब तुम देखो सब्जेक्ट क्या है तुम्हारा, तुम्हारा सब्जेक्ट है basketball court. Basketball court singular है या प्लूरल है? सिंगुलर है, तो तुम्हारा वर्ब क्या आएगा? सिंगुलर, ठीक है। Some of the potatoes is salted. Some of the potatoes are salted. जब भी हम सम यूज करते हैं, सम के साथ अगर अनकाउंटेबल होता है तो हम यूज करते हैं सिंगुलर, काउंटेबल होता है तो हम यूज करते हैं प्लूरल। पोटैटोज काउंटेबल है या नॉन अनकाउंटेबल है? मैंने क्या बोला, सही बोला ना? काउंटेबल के साथ प्लूरल और अनकाउंटेबल के साथ सिंगुलर, राइट। तो पोटैटोज काउंटेबल है तो इसके साथ आएगा प्लूरल, तो आंसर आ जाएगा बी।
अब आपके पास है either of the classic cars is for sale, either of the classic cars are for sale. अब ईदर का मतलब क्या होता है? एक, दोनों में से एक। और हमने पढ़ा था जब ईदर और नहीं आ रहा है, सिर्फ ईदर आ रहा है या नीदर आ रहा है, तब हम सिंगुलर वर्ब लेंगे। तो ईदर अगर आ रहा है तो हमें सिंगुलर वर्ब लेना पड़ेगा, हम प्लूरल वर्ब नहीं लेंगे। आंसर हो जाएगा A. A limousine and driver is in the driveway. अब ये एक ही है ना भाई, ड्राइवर अलग से आ रहा है और कार अलग से आ रही है, ऐसा तो है नहीं, ड्राइवर कार में बैठ के ही आ रहा है ना, मतलब एक ही यूनिट हुई ना। तो अगर एक ही यूनिट हुई तो आपका सिंगुलर वर्ब आएगा या प्लूरल वर्ब आएगा? सिंगुलर वर्ब आएगा, तो आप लगाओगे आंसर इस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Six dollars is too much to pay for the gum drop. Six dollars are too much to pay for the gum drop. अब हम यहाँ पे सिक्स डॉलर्स तो बहुत सारे होते हैं, मतलब सिक्स डॉलर्स हम एक यूनिट मान रहे हैं, हमारे ऐसे बिखरे हुए नहीं पड़े हुए हैं, तो हम सिक्स डॉलर्स के साथ सिंगुलर वर्ब यूज करेंगे, ना कि प्लूरल वर्ब। ठीक है। The weather in the western states are cold sometimes. Western states में जो वेदर होता है कभी कभी बहुत ठंडा होता है। The weather in the western states is cold sometimes. किसकी बात कर रहे हैं हम? वेदर की बात कर रहे हैं। इन the western states एक फ्रेज है, उसके साथ प्रीपोजिशनल फ्रेज है, तो उससे हमें कोई मतलब ही नहीं है। हम बात कर रहे हैं वेदर की, वेदर होता है सिंगुलर, हम यूज करेंगे is. Okay, next question देखते हैं। The water polo team have won the state championship for the second time. The water polo team, अब यहाँ एक जगह हैव है, एक जगह हैज है, टीम मतलब मैं पूरी की पूरी टीम की बात कर रही हूँ, एक एंटिटी की बात कर रही हूँ, सिंगुलर वर्ड यूज होगा, हैज यूज हो जाएगा, आंसर हो जाएगा बी। बहुत सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The skier is one of those who compete nationally. The skier is one of those who competes nationally. अभी हमने पढ़ा था, अगर is one of those मतलब उनमें से एक है, भीड़ में से एक है, तो प्लूरल आएगा। प्लूरल मतलब कंपीट आएगा, कंपीट्स नहीं आएगा। ये मेरा वर्ब है कंपीट ना, तो जब मैं बात कर रही हूं कि वो भीड़ का एक हिस्सा है तब प्लूरल आएगा। ओके, नेक्स्ट है there have to be some people left who care about English. कुछ अभी भी ऐसे लोग होने चाहिए जो इंग्लिश का केयर करते हैं। There has to be some people left who care about English. अब जब कोई सेंटेंस there से यूज होता है तो देयर के बाद जो आपका सब वर्ब आता है वो सब्जेक्ट को देखता है।
है ना। अब यहाँ पे है क्या आएगा, सम पीपल। सम पीपल मतलब कुछ लोग, मतलब प्लूरल की बात कर रही हूँ, बहुत सारे लोग, लोगों की बात कर रही हूँ, तो हैव आएगा, हैज नहीं आएगा। ये भी हमने पढ़ा हुआ है। A number of suggestions was made, a number of suggestions were made. A number of से जब कोई सेंटेंस चालू होता है, the number से चालू होता है तो सिंगुलर, अ नंबर से चालू होता है तो प्लूरल। यहाँ पे आ जाएगा were made, a number of suggestions were made. Okay, so guys that's it and we are done here with subject verb agreement. हमने दो एक्सरसाइजेस की, एक जगह जहां आपको करेक्ट वर्ब यूज करना था और एक जगह जहां पे आपको सेंटेंस में देखना था कि क्या इनकरेक्ट है। सो I hope थोड़ा थोड़ा तो आ ही गया होगा, एक दो बार प्रैक्टिस करोगे तो और अच्छे से आ जाएगा। You will find link जिसमें आपको बहुत सारी प्रैक्टिस एक्सरसाइजेस मिलेंगी and you have to do that. ठीक है, उसके बाद if you get some doubts, any doubt in fact, please ping it to me. Okay, bye, take care.